विपक्षी दलों ने अब देश के उपराष्ट्रपति और राज्यसभा के सभापति jagdeep dhankhar को उनके पद से हटाने की तैयारी शुरू कर दी है। आपने सही सुना, इंडिया गठबंधन यानी विपक्षी दलों के सांसदों ने अब एक पिटीशन पर, एप्लीकेशन पर दस्तखत करना शुरू कर दिया है। तैयारी है उपराष्ट्रपति jagdeep dhankhar को उनके पद से हटाने की। संविधान क्या कहता है, किस तरह से उपराष्ट्रपति को, राज्यसभा के सभापति को पद से हटाया जा सकता है, थोड़ी देर में आपको बताता हूं। लेकिन पहले जरा यह दिखा दूं आखिर यह नौबत आई क्यों है। jagdeep dhankhar, आपको पता है, जो देश का उपराष्ट्रपति होता है वही राज्यसभा का सभापति होता है। राज्यसभा का संचालन उपराष्ट्रपति के हाथों में होता है। चेयर पर उपराष्ट्रपति राज्यसभा के सभापति के तौर पर बैठते हैं। लेकिन jagdeep dhankhar से अक्सर विपक्षी सांसद भिड़ जाते हैं, नाराजगी भी व्यक्त करते हैं। बार-बार आरोप धनखड़ साहब पर यह लगाते हैं कि वो विपक्षी सांसदों के साथ भेदभाव करते हैं, उन्हें बोलने नहीं देते, उनका माइक बंद कर देते हैं। और अब नया आरोप यह लगा है कि वो विपक्षी सांसदों पर पर्सनल रिमार्क करते हैं, निजी आरोप लगाते हैं, निजी टिप्पणियां करते हैं। और बार-बार जब भी कोई मसला होता है उसे सुलझाने के लिए अपने चेंबर में सांसदों को बुलाते हैं, यह भी आरोप लगाया जा रहा है। अब दरअसल हुआ कल क्या, jaya bachchan, जब jagdeep dhankhar ने jaya bachchan का नाम पुकारा, अब जया अमिताभ बच्चन बोलेंगी, jaya bachchan भड़क गई। jaya bachchan कहने लगी, मैं आपकी टोन समझती हूं, मैं खुद एक एक्टर रही हूं, आपकी टोन एक्सेप्टेबल नहीं है, स्वीकार्य नहीं है। jagdeep dhankhar इस बात पर नाराज हो गए। उन्होंने भी उल्टा सुना दिया कि आप खूब रेपुटेशन आपने अपने काम में कमाई होगी, लेकिन यहां मैं इंचार्ज हूं। क्या कुछ हुआ और यह नौबत क्यों आई और कैसे इसी कश्मकश में, इसी खींचतान में jagdeep dhankhar यहां तक कह गए कि देश को अस्थिर करने की कोशिश कर रहे हैं mallikarjun kharge. आप कुछ सुनिए।
Bachchan is the last speaker on this point. Please, ma'am.
Sir, मैं जया अमिताभ बच्चन ये बोलना चाहती हूँ। मैं कलाकार हूँ, बॉडी लैंग्वेज समझती हूँ, एक्सप्रेशन समझती हूँ। और सर मुझे माफ़ करिएगा, मगर आपका टोन जो है is not acceptable. We are colleagues, sir. You may be sitting on the chair.
मैं Jaya ji, Jaya ji, Jaya ji, take your seat.
And I remember when I went to school,
Jaya ji, take your seat. Jaya ji, you have earned a great reputation. You have earned a great reputation. You know, an actor is subject to the director. I don't want schooling. I am a person who has gone out of the way. And you say, my tone? No, no, no seat given to you. No. You don't have floor now. No. Enough of it. Enough of it. No, enough of it. You can't have it. You may be anybody. You may be a celebrity. You have to understand the decorum. No, nothing doing. Nothing. No, no, not at all. I will not bear it.
और इसी खींचतान में, इसी बहस में jagdeep dhankhar यहां तक कह गए, खड़गे जी आप देश को अस्थिर करने की कोशिश कर रहे हैं और इसीलिए congress पार्टी कल से आग बबूला है। अब jagdeep dhankhar को तभी से पद से हटवाने की तैयारी में विपक्ष लग गया और जैसा मैंने थोड़ी देर पहले बताया, पूरा गठबंधन एक हो गया है और अविश्वास प्रस्ताव jagdeep dhankhar के खिलाफ लाने की तैयारी में है। खबर तो यह भी है, सूत्रों से खबर है कि करीब सत्तासी विपक्षी सांसदों ने इस पर दस्तखत भी कर दिए गए। यह अविश्वास प्रस्ताव पहले राज्यसभा में लाया जाएगा। हालांकि यह सत्र खत्म हो गया है, इसीलिए फिलहाल अगले सत्र तक के लिए इस अविश्वास प्रस्ताव को टाल दिया गया है। अब अगले सत्र में यह लाया जाएगा। सत्तासी सांसद इस पर दस्तखत कर चुके हैं। अब jaya bachchan संसद के अंदर जो हुआ राज्यसभा में वो तो हुआ, जब बाहर आई उन्होंने क्या कहा जरा वो भी देखिए। jaya bachchan बाहर आकर मीडिया से बात करते हुए कहती हैं वो चेयर पर बैठे हैं, उन्हें अधिकार है, चेयर से बाहर वो आम एमपी की तरह है, वो हमारे अन्नदाता नहीं है। मैं सभापति की भाषा से निराश हूं, आज तक ऐसा किसी ने नहीं बोला। जरा jaya bachchan को सुनिए।
जो कहा जाता है चेयर से, ठीक है, वो चेयर पे बैठे हैं, अलाउड है। अगर वो चेयर से बाहर हैं तो वो भी आम एमपी की तरह हैं, वो हमारे अन्नदाता तो है नहीं। I objected to the tone used by the chair. I dis-, I dis-, I was upset with the tone, and especially when LOP stood up to speak, he had switched off the mic. How can you do this? ये तो परंपरा के खिलाफ है।
rashtra ki baat में अब आज का सवाल आपकी स्क्रीन पर। आज सवाल गंभीर है और आज का सवाल यही है, उपराष्ट्रपति ये क्यों बोले कि देश को अस्थिर करना चाहते हैं mallikarjun kharge या उनकी पार्टी या विपक्षी गठबंधन? और दूसरा, क्या वाकई राज्यसभा से उपसभापति को, देश के उपराष्ट्रपति को उनके पद से हटा पाएगा इंडिया गठबंधन?
आज rashtra ki baat में मेरे साथ बीजेपी और congress से दोनों पार्टियों की तेज तर्रार प्रवक्ता, उधर से संजू वर्मा, इधर से wing commander retired Anuma Acharya, Samajwadi party से मनोज सिंह काका, जेडीयू से राजीव रंजन पार्टी के राष्ट्रीय सचिव हैं, और मेरे साथ Ashutosh भी जुड़ रहे हैं, वरिष्ठ पत्रकार हैं, राजनीतिक विश्लेषक। आप सभी का स्वागत। शुरुआत विंग कमांडर आपसे अनुमा जी।